नमस्कार, आप देख रहे हैं अलाइव 24 न्यूज। हाल ही में सामने आए चुनावी नतीजे ये साफ कह रहे हैं कि हर हर मोदी घर घर मोदी की लय टूटती जा रही है। ऐसा भी प्रतीत हो रहा है कि भारतीय जनता पार्टी की नीतियों से जनता में कहीं ना कहीं रेश है। महंगाई चरम सीमा पर पहुंच गई है, जनता परेशान है और नौकरियों का तो जैसे आकाल ही पड़ गया है। इन्हीं सब मुद्दों पर बातचीत करने अलीगढ़ से हमारे संवाददाता विशाल सक्सेना अलीगढ़ की ही वरिष्ठ कांग्रेस नेता रूबी ज़ुबैरी के पास पहुंचे और उनसे जाना कि आने वाले समय में कांग्रेस पार्टी की क्या रणनीति है। इस बातचीत में कांग्रेस नेता रूबी ज़ुबैरी ने देशवासियों से ये भी अपील की कि भाजपा राज में जिन परिस्थितियों से देश और देशवासी जूझ रहे हैं उनमें भी उन्हें एकाग्रता बनाए रखनी होगी। देखिए पूरी रिपोर्ट।
नमस्कार, लाइव 24 न्यूज़ में आपका स्वागत है। मैं हूं विशाल सक्सेना और आज मैं मौजूद हूं रूबी ज़ुबैरी जी के यहाँ। कांग्रेस की वरिष्ठ नेता हैं, उनसे हम बातचीत करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आखिर भारतीय जनता पार्टी की जो नीतियां हैं क्या वो जनता अब स्वीकार पा रही है, क्योंकि जो मोदी का जो एक भूत था, जो घर घर मोदी हर हर मोदी का नारा लगा था, अब जनता कहीं ना कहीं उसको नकारती हुई नजर आ रही है। और कांग्रेस की एक नेता होने के नाते उनकी पार्टी की नीतियाँ क्या हैं, क्योंकि सभी पार्टियों ने अपने जिला अध्यक्ष नियुक्त कर दिए हैं, आगामी चुनाव की तैयारियां भी चल रही हैं, तो ऐसी स्थिति में उनकी पार्टी क्या कर रही है? मैम, आपका बहुत बहुत स्वागत है आज के कार्यक्रम में। मैम, क्या लगता है कि आपकी पार्टी लेट नहीं हो रही है? सभी ने अपने अपने जिला अध्यक्ष नियुक्त कर दिए, सारी रणनीति बन चुकी है, आप कहाँ अभी सो रहे हैं?
नहीं, हम लोग सो नहीं रहे हैं, बल्कि हमारी पूरी रणनीति तैयार हो चुकी है और हमारे यहाँ अभी एक चौदह तारीख को रैली हो रही है।
हम्म हम्म हम्म
हम सोचेंगे कि उससे पहले भी हम कुछ अपने सब जगह हमारे जिला अध्यक्ष, शहर अध्यक्ष सब नियुक्त हो चुके हैं।
हम्म हाँ हम्म हम्म नियुक्त हो गए हम्म
बस दस बारह ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर अभी नहीं हुआ है, तो वो तो हाई कमान का निर्णय होगा जो भी होता है।
हाँ, हम्म बिल्कुल हम्म
लेकिन हमारी पार्टी पूरी तरह से सक्षम है अपने काम में और वो पूरी तरह से लगी हुई है कि और आपने ये भी देखा कि भारतीय जनता पार्टी जो है वो पूरी तरह से फेल हो चुकी है।
हम्म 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 हम्म
उसकी उसने जो वायदे किए थे, झूठे वायदे किए, कहा कि पच्चीस पच्चीस पंद्रह पंद्रह लाख हर एक के उसमें आएंगे, तो लेकिन किसी के खाते में आए नहीं।
हम्म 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 हम्म
उन्होंने जितनी भी योजनाएं बनाई वो या तो कांग्रेस के उनका नाम बदल के बनाई और उसको भी पूरी तरह से नहीं किया।
हम्म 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 हम्म
और आज हालत ये है कि पूरी तरह से कंपनियां जो हैं सब बंद हो चुकी हैं, कारखाने बिक चुके हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल। अच्छा मैम, ये नाम बदलने का क्या आपको क्या लगता है, ये क्या कारण है कि नाम बदल देना, इससे देश का विकास होता है?
नाम बदलने से कोई देश का विकास नहीं होता।
हम्म
ये पुरानी हमारी आधारशिला है, यहाँ पर हमारे उससे पहचान होती है।
हम्म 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 हम्म
अगर आप नाम बदल देंगे तो उससे कोई फ़ायदा नहीं है, उससे विकास तो होगा नहीं।
हम्म
और नाम बदलने से बेहतर है कि वो यहाँ पर विकास करवाएं।
हम्म हम्म
और मोदी जो है उन्हें टाइम ही नहीं है, वो कब हमारे मुल्क में ठहरे हैं, वो तो विदेश में ज़्यादातर रहते हैं, यहाँ पर तो हमें हिंदुस्तान में दिखते नहीं हैं।
हम्म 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 हम्म।
कितना भी सेंसिटिव मामला हो लेकिन वो दिखाई नहीं देते कहीं पर।
अच्छा, अलीगढ़ की बात करें मैम, चारों तरफ भारतीय जनता पार्टी के विधायक सांसद हैं, और ऐसी स्थिति में अलीगढ़ का विकास भी कहीं ना कहीं थमा हुआ नज़र आ रहा है। आज भी ट्रैफिक वही है, गंदगी सड़कों पर देखने को मिलती है। तो क्या लगता है कि क्या कहाँ जा रहे हैं हम लोग?
जनता खुद ही जागरूक है और जानती है, कुछ भी नहीं हुआ।
हम्म।
जो पुरानी जो हमारे हाईवे पास था वही वही सड़कें पूरी अभी नहीं हुई हैं।
हम्म। हम्म। हाँ।
वो पुराना जो जो हमारी योजनाएँ थी वो पूरी अभी तक नहीं हुई हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सारे जितना भी यहाँ पर है क्या जितनी भी उनकी नीतियाँ उन्होंने जो भी बनाई सब फेल हैं उनकी।
हम्म। अच्छा, वैसे मैं एक सवाल बड़ा आपसे कठोर सवाल अगर लगे आपको कि लोग अक्सर पार्टी छोड़ देते हैं, बहुत से लोगों ने पार्टी भी बदल दी, आप हमेशा कांग्रेस में, जब मैं जहाँ तक जानता हूँ आप रही हैं, तो किसका मुख्य कारण आप क्या है आपको क्या लगता
उसका मुख्य कारण यह है कि कांग्रेस पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो सब समाज को लेके चलती है और उसमें हमारी नीतियाँ बहुत अच्छी हैं, उसमें लोग ख़राब हो सकते हैं, लेकिन पार्टी की नीतियाँ जो हैं उन्हीं से उन्हीं के उस पर रखते हुए मैं आज कांग्रेस पार्टी में हूँ और इंशाअल्लाह रहूँगी और उसी से जुड़ी हुई हूँ स्टूडेंट लाइफ से कांग्रेस में।
हम्म। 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 हाँ। हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा मैम, जो अभी एक कांड हुआ, फिर एक महिला के साथ में बलात्कार हुआ, ये घटनाएं हमारे देश में कब तक होती रहेंगी और कहीं ना कहीं ये बड़ी शर्मनाक बात है, इससे मैसेज पूरे विश्व में क्या जाता होगा हमारे देश के लिए?
सबको पता है विश्व में ये मैसेज जा रहा है कि इतना बड़ा नाटक किया इन्होंने वो अन्ना हज़ारे को लेके और एक लड़की का जो था उसको लेके इतना उधम मचाया, लेकिन आज हर जगह हर इलाके में ऐसी बलात्कार हो रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आज औरतों औरतें सुरक्षित नहीं हैं।
महिलाएं सुरक्षित नहीं है। हम्म।
आज उनके साथ खिलवाड़ किया जा रहा है, नौकरियों के नाम पर ठगा जा रहा है, उन क्या नाम है बेरोज़गार इतने घूम रहे हैं, युवाओं के साथ को ठगा जा रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
सारे समझ गए हैं और ये पूरी तरह से फेल हैं और आज महिलाओं को कोई भी कहीं सुरक्षा नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आज भी वहीं जहाँ से महिला चली थी आज भी वहीं खड़ी है। ये सब झूठे वायदे किए थे इन्होंने।
हम्म।
आज ना अन्ना हज़ारे दिखाई देते हैं, ना जिन्होंने महिलाओं के लिए आवाज़ उठाई थी, आज कोई नहीं, कोई सड़क पे नहीं आता।
हम्म। कोई सड़कों में हाँ, हम्म।
आज इतनी महंगाई चरम सीमा सीमा पे, आज प्याज जो है एक उनके ज़माने में तीस पैंतीस रुपए हुई थी तो कहा था कि आंसू निकल रहे हैं, मोदी की तकरीर है, मोदी ने कहा था, लेकिन आज आज वो कोई कहने को तैयार नहीं है।
चरम सीमा पर पहुंच गई है, बिल्कुल। हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। दर्शकों दर्शकों को मैं बता दूं कि ये ये धरातल की स्थिति है और हम एक निष्पक्ष पत्रकार होने के नाते मेरा दायित्व बनता है कि वो जो ज़मीनी हकीकत है वो लोगों के सामने आए और हम इसी विषय पे बात कर रहे हैं। यहाँ कोई हम पार्टी या उसको लेकर के भी हम ज़्यादा गहन चर्चा नहीं कर रहे हैं। मैम, कहाँ जा रहा है देश, अगर नहीं बदलाव हुआ तो क्या होगा हमारे साथ में, क्योंकि हम परेशान हैं, डरे हुए हैं, यूथ पर डरा हुआ है इस समय।
देखिए हम मैं मुझे तो लगता है यूथ डरा हुआ है, मीडिया डरी हुई है, हर एक कोई डरा हुआ है।
हम्म हम्म।
तो डरने की बात नहीं है, लेकिन ये सब बात आज सब पे जग जाहिर है कि आज आज जो ये मोदी की सरकार है ये पूरी तरह फेल है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इन्होंने ये कुछ भी देश हित के लिए बात नहीं की।
हम्म।
पार्टी के पार्टी का छोड़ दीजिए, मैं कांग्रेस पार्टी में हो सकती हूँ, आ, आप किसी भी पार्टी में हो सकते हैं, पार्टियाँ अपनी जगह हैं, लेकिन आज हमें अपने देश से मोहब्बत होनी चाहिए।
हम्म। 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 बिल्कुल। बिल्कुल।
और मैं उनसे यही कहूँगी कि बिगाड़ो न तस्वीर मेरे वतन की और बनाने में इसको ज़माने लगेंगे।
हम्म। हम्म। जमाने लगेंगे, बिल्कुल।
ये जो इस तरह से कभी मॉब लिंचिंग का मामला होता है, कभी हिंदू मुस्लिम का मामला करते हैं, ये भटका के ना हिंदू मुसलमान का ही नहीं लड़ रहे, कोई भी मस्जिद मंदिर के नाम पे नहीं लड़ रहा, ये भटका के ये उसका मेन मुद्दों पे ध्यान हटा के ये लड़वाना चाहते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
कोई मसला नहीं है, कुछ नहीं है। और इनसे हमें बेरोज़गारी से लड़ना चाहिए, महिलाओं के लिए लड़ना चाहिए।
हमें बेरोजगारी से लड़ना चाहिए। हम्म।
और जितने भी यहाँ पर बेरोज़गार घूम रहे हैं, और हमें यहाँ पर जो सफाई आप सफाई अभियान सफाई अभियान क्या है वो सबने देखा था, वो कूड़ा डाल दिया वहाँ पर, मोदी वहाँ पहुँच गए साउथ में, साउथ में गए, भाई क्या एक प्राइम मिनिस्टर वहाँ साउथ में जा रहा है, उसके बीच पे जा रहा है समुद्र के किनारे, तो क्या वहाँ पर आ, क्या सफाई नहीं हुई थी प्राइम मिनिस्टर के जाने से पहले?
हम्म। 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 हाँ।
जिस तरह से पॉलीथिन बिखारे बिखेरे गए, जिस तरह से उन्होंने अपनी तस्वीरें खिंचवाई, सब एजेंडा, सब प्री प्लान और सब ड्रामा था।
बिल्कुल। हम्म। आप मतलब आपको लगता है ये सारा पूरा एजेंडा?
इस तरह से ड्रामा करने की ज़रूरत नहीं। हिंदुस्तान जो है, यहाँ की जनता जागरूक है और यहाँ सब जानते हैं।
हम्म। हम्म।
ये बहुत ही अच्छे लोगों का देश है। यहाँ पर सब हिंदू मुसलमान और सभी लोग जितने भी हैं, सब अच्छे सब रहते हैं और रहेंगे, और इस इसको कोई हिला नहीं सकता, इसके सेकुलरिज्म को कोई हिला नहीं सकता।
हम्म। सभी सभी लोग एक साथ रहे हैं, बिल्कुल। हम्म। हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
इतनी मजबूत है, यहाँ कुर्बानियाँ दी हैं, यहाँ बड़े बड़े ऋषि मुनि रहते हैं।
बिल्कुल।
एक तरफ अगर यहाँ पर गुरु नानक हैं तो दूसरी तरफ यहाँ पर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
ये यहाँ पर श्री कृष्ण जी का की जगह है, ये रामचंद्र जी की धरती है।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ।
यहाँ पर कोई इस तरह के मामलात नहीं चलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल।
कभी कहते हैं गंगा साफ़ करेंगे, गंगा भी साफ़ नहीं है, कुछ नहीं हुई।
हम्म।
आज शर्म आने लगी है, बाहर झूठ बोल बोल के ट्रंप का इलेक्शन लड़ाने जा रहे हैं।
हम्म।
भाई क्यों जा रहे हैं ट्रंप का इलेक्शन लड़ाने?
हम्म। हम्म।
आपका हमारे यहाँ की नीति नहीं रही है कि हम विदेश में जाकर हम अपनी नीति को ख़राब करें।
हम्म। बिल्कुल।
आज ट्रंप है, कल ट्रंप नहीं होगा।
छोटे उद्योग समाप्त हो चुके हैं, बेरोजगारी चरम पर है, पाँच परसेंट जीडीपी आ गई है।
उद्योग कितनी बात कहें, अगर उनके लिए कहें तो सुबह से शाम तक चर्चा जारी रहेगी।
हम्म। बिल्कुल, चर्चा जारी रहेगी। हाँ बिल्कुल।
यहाँ पर खुद लघु उद्योग ख़त्म हो चुके हैं।
हाँ।
यहाँ पर ताला नगरी एक तरफ, एजुकेशन नहीं है, एजुकेशन बिकती है, यहाँ पर कुछ नहीं है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
सारा जो भी है यहाँ का वो
हम्म।
प्रेस थी वो भी बिक गई यहाँ पर।
बिल्कुल बिल्कुल।
कौन बेच रहा है, क्या कर रहा है, कौन
अ, सारा प्राइवेटीकरण भी हो रहा है तेजी के साथ में।
सब हो रहा है इस तरह से। और
अंतिम संदेश क्या मैम देना चाहेंगी देश की जनता के लिए?
बस यही है कि आपस में प्यार मोहब्बत से रहें और क्या क्या किसी के बहकावे में नहीं आए और आंखें खोल के देखें कि क्या सच है और क्या झूठ है।
हम्म। क्या झूठ है, बिल्कुल बिल्कुल। ये थी हमारे साथ में रूबी ज़ुबैरी जी, जिनका कहना है कि हमारा ये हिंदुस्तान प्यार मोहब्बत का प्रतीक है। हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सभी इस देश में रहे हैं और बरकरार रहेंगे। और ये वही देश है जिस देश ने तमाम कुर्बानियाँ दी हैं। जब कोई उस देश को तोड़ने की बात करेगा तो कहीं ना कहीं आवाज़ उठेगी और वो आवाज़ हर पार्टी के नेता, चाहे वो विपक्ष के हों या पक्ष के हों, वो आवाज़ ज़रूर उठाएंगे, मुझे ऐसा लगता है। और इन्हीं शब्दों के साथ में मैं अपनी वाणी को विराम देता हूं। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए लाइव 24 न्यूज़। नमस्कार।
ये थी अलीगढ़ से हमारे संवाददाता विशाल सक्सेना की रिपोर्ट। ऐसी खास खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए अलाइव 24 न्यूज़।
देश और दुनिया की सबसे पहले खबर पाने के लिए हमारे अलाइव 24 न्यूज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।